हेलो चात्रों और दोस्तों कैसे हैं आप लोग आपका इस गुरुकुल में जेपियस्सी पीटी पेपर टू जारखन की भुगोल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है चात्रगन मैं बता दू आपको एक बार फिर जेपियस्सी के फिलिम्स में पीटी में दो पेपर होते हैं पेपर वन जेनरल जीएस और पेपर टू जारखन जेनरल जीएस जारखन का समान ग्यान मतलब जेपियस्सी पेपर टू में केवल और केवल सौ का सौ प्रस्णू जारखन से ही रहेंगे और छारखन मैं सहरूप सर आपको उस पेपर टू के सिलेबस में जारखन का जो भुगोल जोगरफिय आप जारखन से रिलेटेड जितने पार्ठी करम हैं उनको मैं पढ़ाऊंगा और आपको नोर्स मी लिखवाऊंगा तो छारखन जेपेस्टी पेपर टू पीटी का जो सौ प्रस्ण है जिसके कूल मार्ट्स टू हंड़ेड है दैट मिंस इच कुश्चन टू मार्ट्स परते कुश्चन दू नंबर का होगा आप छात्रगन दोस्तों गौर करेंगे तो पेपर टू के पार्ठी करम में बहुत बड़ा रोल भुगूल का है देखा जाए तो लगभग आधा सिलिबस कहीं न कहीं जुगरफी से रिलेटेड है तो छात्रगन आज उस पार्ठी करम का सबसे इंपॉर्टेंट चिप्टर जोग्रफिकल इंट्रोड़क्शन ओफ जार्खन जार्खन का भगावलिक परिचे चिप्टर नंबर वन के कुछ महत्वपून बातों को बताऊंगा तत्पश्चाथ आपको इसका नोटस भी लिखाऊंगा चात्रगन आप ये भी ध्यान रखे कि भगावलिक परिचे जो आपके पार्ठी करम का है जेप्यसी का प्रन्तों अदर्स जार्खन सरकार दुआरा आयुजित होने वाले बहुत सारी परिचाओं का भी ये कॉमन से लिबर से बट मैं यहाँ फोकस कर रहा हूँ जेप्यसी पेपर टू जार्खन का भगावलिक परिचे जोग्रफिकल इंट्रोड़क्शन ओफ जार्खन चात्रगन आप ध्यान देंगे इधर कि जैसे ये एक ग्लोब हुआ इस ग्लोब के जिरो डिग्री अच्छांस लेटिचूड लाइन्स के उपर नौर्थ नीचे सौथ इसे बोलते हैं इंग्रेजी में नदन हमोस्फेर सदन हमोस्फेर उत्री गुलार्थ दस्टनी गुलार्थ और इस उत्री गुलार्थ में इस जगा मेरा भारत है और इस भारत के ये उपर में नौर्थ इस्ट में हमारा जार्खन है तो छात्रगन हम ये कह सकते हैं परिचे में कि हमारा जार्खन पूरी तरह उत्री गुलार्थ नदन हमुस्फियर में है जार्खन उत्री गुलार्थ में स्थी थे जो भारत के उत्तर पूरब जो भारत के उत्तर पूरब में बसा एक राज है छात्रगन ध्यान देजिए मैं क्या क्या बोल रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ कि जार्खन उत्तरी गुलार्थ में है क्योंकि हमारा भारत ही उत्तर गुलार्थ में है और ये भारत के उत्तर के पूरब में स्थी जार्खन है जिसे छोटा नागपूर का पठार भी कहते हैं चार्खन आप याद रखें कि बिस्ट के पूरे लैंड को बाटते हैं दो भाग में उपर वाले लैंड को बोलते हैं अंगारा लैंड मतलब जो लैंड यहां है खासकर उत्तरी अमिरका, युरोफ, युरेशिया यह हो गिया अंगारा लैंड नीचे गुनवाना लैंड लेकिन ये अंगारा लैंड का उपर वाला भाग और नीचे वाला भाग नीचे वाला भाग है अगर इससे छोड़ दिया जाए तो नीचे वाला भाग में दच्छिन पूरेशिया है ये इलाका है मतलब हम ये कह सकते हैं कि हमारा जार्खन बिस्व के अती प्राचिन गोंडवाना अंगारा नहीं गोंडवाना लैंड का एक भाग है क्योंकि सौथ अमरिका अफरीका दच्छिन पूरेशिया इसमें भारम भारत भी है अस्टेलिया मैं बोल रहा हूं सौथ अमरिका अफरीका प्राइदीपिय पठार इंडिया दच्छिन पूरेशिया और ये अस्टेलिया गोंडवाना लैंड का भाग है तो हम कह सकते हैं परिचे में कि हमारा धारखन जो उत्री गुलार्द में है जो भारत के उत्तरपूर में बसा एक पठार है या बिस्व के सबसे प्राचिन लैंड गोंडवाना लैंड का एक भाग है मतलब छोटा नागपूर और जारखन इस पार्ट अव गोंडवाना लैंड और इस पार्ट अव प्राइण सुलर प्लेटू यह जारखन भारत के प्राइदीप है देखिए प्राइदीप जैसे इंडिया का एक भौतिक सौरूप है इंडिया का एक फिजिकल डिवीजन है उस डिवीजन का नाम है प्राइदीप यह पठार प्राइण सुलर प्लेटू तो हमारा जारखन भारत के कौम से भौतिक सौरूप का पार्ट से तो हम कह सकते हैं जार्खन भारत के प्राइदीपी पठार का एक हिस्सा है जार्खन is a part of peninsular plateau Peninsular plateau is a physical division of India भारत के प्राइदीपी पठार का एक पाठ है हमारा जार्खन बेरी बेरी इपॉटेंट्स तो छात्रगन दोस्तों आपने देखा कि मैं क्या क्या पॉइंट को बताया प्रस्नाता है कि जार्खन कौन से गुलार्द में कौन से हमोस्फियर में बसी है तो उसका उत्तर होगा उत्तरी गुलार्द में बसा है भारत के कौन से साइट में है कौन से दिशा में है तो उसका उत्तर होगा उत्तर पूरब जार्खन भारत के कौन से भौतिक स्वरूप का पार्ट से तो उसका उत्तर होगा प्राय दीपिये पठार फिर कुछन आएगा कि भारत का जार्खन बिश्व के कौन सी सबसे ओल्डेस्ट लैंड का पार्ट है तब भी उसका उत्तर होगा गोंडवाना लैंड ये महत्पून महत्पून बाते अनिक परिश्वाओं में जेपियेसी में और जार्खन गौवर्म्मेंट द्वारा आयूजित होने वाली अन परिश्वाओं में भी बहुत बार पूछे गए है चात्रगन आप जान दिजिए कि हमारा जार्खन जो पंदरा नौवंबर पंदरा नौवंबर सन दो हजार को अलग हुआ जार्खन अलग राज का निमान हुआ जो बिहार से कट कर बना और बिहार की और बिहार के जब इसका निमान हुआ तो यह जार्खन बिहार के 46% भाग को लेते हुए अलग निमान अलग राज का निमान हुआ चात्रगन प्रस्ण आता है कि जार्खन जब अलग हुआ तो बिहार की कितनी परसंट भूमी को लेके अलग हुआ तो उसका उत्तर होगा 46% 46% असपस्ट है आप चात्रगन मैप पे ध्यान देजिए तो इस मैप के जार्खन जो मैप है इसके उत्तर में बिहार पूरब में पस्सिम बंगार बेरी बेरी इंपॉर्ट पॉइंट्स दच्छिन में उडिशा और पस्सिम में 36 गड़ और यूपी राज है तो प्रशन आता है चात्रगन कि जार्खन के आसपास कितने पडोसी राज है तो उसका उत्तर होगा चात्रगन पाँच है फिर प्रसन आजाए कि जार्खन के उत्तर में कौन पडोसी राज है तो बिहार फिर प्रसन आजाए कि जार्खन के पूरब में कौन पडोसी राज है यहारकन के दच्छिन में कौन परोशी राज मेरा है तो उरिशा जारकन के पश्टिम में कौन परोशी राज है तो उसका उत्तर होगा छात्रगन उत्तर प्रदेश और चत्तिसगड इस प्रकार छात्रगन हम कस रकते हैं जारकन is a land-locked state जार्खन भू आवश्टित भूमी से घिरा हुआ एक राज है ना कि कोस्टल अस्टेट ये एक तटी राज नहीं है ये लैंड रॉक्ड राज है भू आवश्टित राज है जिसके परोसी राज्यों की संख्या कितनी है पाँच है ये जो पाँच राज है हम देखेंगे तो जार्खन का जो सेफ है आकार है वो चत्रभुजाकार है कितने भुजाए हैं चार भुजाए हैं आकार कैसी है चत्रभुजाकार है तो गौर किजएगा कि हमारा जार्खन जो है ओ लंबाई और चड़ाई के किलोमीटर में अंतर दिखाए पड़ती है जैसे मैप पर आईए कि जहाँ इंडिया के उत्तर से दच्छिन की लंबाई है 3214 किलोमीटर और चड़ाई है 393 किलोमीटर मतलब इंडिया के संदर में उत्तर से दच्छिन लंबाई जादा है चड़ाई कम है अगर हम जारखंड संदर में आते हैं तो जारखंड में इसीती ऐसी है कि इसकी चड़ाई ज्यादा है लंबाई कम है मतलब तीन सो असी और चार सो तिरशट मतलब इसकी चड़ाई है पूरब से पसिन चार सो तिरशट किलोमीटर ऐसे जबकि लंबाई है तीन सो असी किलो मीटर मतलब जारखंड की लंबाई कम है चड़ाई जादा है भारती संदर में लंबाई जादा है चड़ाई कम है जारखंड संदर में इसकी लंबाई तीन सो असी है और चड़ाई पूरब से पसिन चार सो तिरशट है फोर सिक्ष्टी त्री किलो मीटर अब छात्रगन यहां पे आपको गौर करना है कि जो बिहार है यह हमारा उत्री पडोसी राज है उत्री उत्री पडोसी राज है और इस राज को छूने वाले राज्यों की यह राज को हमारा जारखंड से छूने वाले कूल जीलों की संख्या दस है कितने है दस जो दस है उसमें से दस का नाम है गढ़ हुआ पलामू चत्रा गीरिडी हजारी बाग देवघर दुमका गुडड़ शायबगन एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ और एक हो गे आपका पाकुड गढ़वा, पलामू, चत्रा सौरी एक क्या छूट गया है उपर में कोडर्मा तो शायब गण कोडर कीजिए कि बिहार को छूने वाले कूल जीले कितने हैं तो उसका उत्तर होगा दस कितने हैं दस उत्तर में कौन पडोसी राज है तो बिहार है बिहार को छूने वाले कूल जीलों की संख्या कितनी है तो दस है गढ़वा, पलामू, चत्रा कुडर्मा, गिरिडी, हजारी बाग देवघर, दुमका, गुड़ा साइब गंश एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस कितने जीले? दस जीले चात्रगन परिछाओं में ये पूछी जाती है प्रसनाता है गिरिडी, हजारी बाग, पलामू, जाम तड़ा गिरिडी, हजारी बाग, पलामू, जाम तड़ा इड में से कौन सा ऐसा जीला है, जो बिहार को नहीं छूता जाम तड़ा कौन होगा? जाम तड़ा उसी प्रकार बंगाल जो हमारा पूर्वी पड़ोसी राज है इसको भी छूने वाले जीलो की संख्या दस ही है सराय के लाधार सावा पूर्वी सेभो राची रामगर बुकारो धनबार धनबाद के पशाद देवगर उसके बाद अन्य संथाल परगना के तीन जीले इसे चूते हैं मतलब प्रस्ण है बिहार को छूने वाले जीलो की संख्या कितनी है तो दस है बंगाल को छूने वाले जीले कितने है तब भी दस है मतलब अब हम पॉइंट प्यार है कि इस धार्खन के दच्छिन में उडिसा है तो उडिसा को छूने वाले कूल जीले कितने है तो यहां चाही है पूर्वी सीभूम पस्वी सीभूम सिम्डेगा और सराय केला खरसावा क्योंकि हमारे जार्खन के दच्छिन में चार ही जीले है पूर्वी सीभूम पस्वी सीभूम सराय केला खरसावा और सिम्डेगा यह चार जीले उड़ी सा को टच करते हैं हमारा पस्वी में 36 गड़ा और यूपी है 36 गड़ को छूने वाले जीलों की संख्या भी चार ही है फोर ही है जिसमें से नाम आता है सिम्डेगा लातेहार का नाम आएगा इसमें लुहर्दवग्गा नहीं होगा याद रखा जाए जीले कुर कितने है चार चातरगन बिहार से छूने वाले दस उड़िसा से सरी बंगाल से भी दस उड़िसा से चार और यूपी को टच करने वाला एक मात्र जीला गढ़वा है कौन है? गढ़वा चातरगन अपी ध्यान देंगे कि गढ़वा जार्खन का एक ऐसा जीला है जो तीन राजियों को छूता है उसका उत्तर होगा बिहार यूपी और चातिस गढ़ चातरगन प्रस्ट कुछे गए हैं बिहार यूपी यूपी चातिस गढ़ और उरिशा इन में से कौन सा ऐसा राज है जो गढ़वा के जीला को नहीं छूता तो उसका उत्तर होगा उरिशा उरिशा गढ़वा को नहीं छूता उरिशा तो टच करता है पुर्वी से भूम, पस्वी से भूम सराय केला, खार, सामा और सिम्डेगा को सिम्डेगा दथ्मी राज है गढ़वा उत्तर पस्मी राज है तो चातरगन आप कोई जानना है कि कौन कौन से पडोसी राज है और उन पड़ोसी में कौन-कौन जीला उस पड़ोसी राजियों को छूते हैं, टच करते हैं चात्रगन ध्यान दिजी आप लोग कि यहां वाले दस जीले, बंगाल वाले दस जीले जब छूते हैं उरिसा वाले चार, छतिस गड़ा वाले चार, यूपी वाला एक इस प्रकार, मात्र, इस प्रकार, जितने जीले पड़ोसी राजियों के छूते हैं उसमें से लोहर दगगा और खूती, लोहर दगगा और खूती ही मात्र ऐसे दो जीले हैं, जो किसी पड़ोसी राजियों की सिमाओं को नहीं छूते जार्खन के ऐसे मात्र कौन दो जीले हैं, जो किसी पड़ोसी राजियों को नहीं छूते, तो उसका उत्तर होगा लोहर दगगा और खूती, तो जार्खन के पड़ोसी राजियों की सिमाओं को नहीं छूते अब छात्रगन, आप ध्यान दिजे, मैं बोला कि यह जार्खन भारत के प्राय बेपिय पठार का एक उत्तर पूर्वी भाग है भारत का एरिया है 32,87,263 स्क्वाय वहीं, वहर किलुमेटर है यह इंडिया का एरिया है, छेत्रफल है इसमें से 79,714, इसमें से 89,714 वहर किलुमेटर का एरिया हमारा जार्खन है मतब 32,87,263 में 89,714 किलुमेटर का एरिया जार्खन में समाही थै मतलब हम कह सकते हैं कि जार्खन भारत के कूल छेत्रफल का 2.42 परसेंट है जार्खन भारत के कूल छेत्रफल का कितना परसेंट अपने पास भूमी को रखे हुए है तो उसका उत्तर होगा 2.42 परसेंट 2.42 परसेंट भूमी हमारा जार्खन के पास है इंडिया का अब यहां पर गौर किजिए आप लोग एक बात कि इतनी परसेंट भूमी जो हमारे पास है उसमें से जो पूरा इंडिया जार्खन का एरिया है एरिया तो है उनासी हजार साथ सो चौदा वर किलोमीटर उसमें से उस एरिया में से 77,922 ग्रामिन छित्र है ग्रामिन भूमी है जबकि 1792 जो है वो सहरी भूमी है देखे मैं क्या बोर रहा हूँ मैं बोर रहा हूँ जार्खन का छित्र पल है 89,714 वर किलोमीटर इसमें से 77,922 ग्रामिन और 1792 सहरी छित्र की भूमी है ये पूरे जार्खन जो प्राय दीपिय पठार का एक हिस्सा है इसकी एब्रेज जो हाइट है उच्छो सो से 900 मीटर के बीच है 600 to 900 मीटर एब्रेज मैं बात कर रहा हूँ 600 मीटर एब्रेज लेकिन इसी एब्रेज में गिरी दी का पारसनाद की उचाई है 1365 मीटर और 1365 मीटर गिरी दी के पारसनाद का एक सिखर है पीक पॉइंट का नाम है सामेथ सिखर हाइट कितनी है 1365 मीटर जार्खन बिहार की सबसे उची चोटी का नाम क्या है समेथ सिखर कितनी हाइट है 1365 मीटर और यह पारसनाद जो कट छट गई है इरोजन हो गया है पठार में चिंज हो गया है अगर कोई परवत कट कर पठार में चिंज होती है परिवर्तन हो जाता है तो उसे आउसिस्ट परवत कुन परवत आउसिस्ट परवत के नाम से जानते हैं लेकिन इजार्खन के सबसे उची चोटी है पारसनात का समय सिखर लेकिन इसी जार्खन के पस्सी में एक इलाका है पाट चातरगन विविन परिशाओं में पूछी गई है पाट का परदेश नाम का एक भौतिक सरूप पाट विजन नाम का एक फिजिकल अस्ट्रक्चर भारत के कौन से राज में है तो उसका उत्तर होगा जार्खन और उस जार्खन के कौन सी दिशा में तो पस्सिम जिसमें से लातेहार लोहर दगा और गुमला के जीलों को शामिल करते हैं और यह पाट का प्रदेश जार्खन का सबसे उचा भौतिक सरूप है जिसकी हाइट है 900 से 1100 मीटर यह सबसे हाइस्ट भौतिक सरूप है जहां पर एक इलागा है आप नाम सुना होगा देखा जाए तो इसे जार्खन का हील स्टेशन कहते हैं नाम है नेतरहाट जो लादिहार में है यह नेतरहाट पाट की हाइट है 1080 मीटर जो पाट के परदेश की सबसे उचा भाग है और यह जार्खन का सबसे उचा भौतिक स्वरूप की बात होगा तो पाट आएगा सबसे उची चोटी होगी तो उसका उत्तर होगा गिरी डी का पारशनाथ परवत का सामेथ सिखर जो जैनों की तिर्थंकर पारशनाथ के नाम पे पड़ा है पारशनाथ का परवत जिसकी चोटी का नाम है सामेथ सिखर जिसकी हाइट है 1365 मीटर यह धारखन प्राइदीपिय पठार का खिस्टा है और विश्ट के गुणडवाना लैंड का भाग है यहाँ धारखन के 90 परपिसद भागों पर 90 परसेंट एरिया पर आर्कियन एक काल है आर्कियन यूग का ग्रिनाइट निस सिस्ट यहाँ धारखन के 90 परसेंट भाग पर कौन सी काल की चटान है तो आर्कियन यूग का है कैसी चटान है तो इगनेस का ग्रिनाइट निस सिष्ठ है अता इसी लिए चुक जार्खन के 90% पर इगनेस रोक से इसी लिए जार्खन के 90% भूमी पर अगर मिट्टी है तो रेट स्वाइल है लाल मिट्टी है और छात्रगन ये जार्खन एक मैं बारा बोल रहा हूँ ये प्राजी पिय भारत का एक हिश्चा है ये प्रेंसुलर प्लैटू का हिश्चा है और Peninsular Plateau इंडिया का सबसे प्राचिन भूमी है और इसे प्राचिन भूमी का एक भाग जारखन है जिसका निर्मान 15 नौंबर सन 2000 को हुआ 78 राज के रूप में और जम्मु कस्मेर अलोग गई वो उसको बाटा गया दो किसासित परदेशों में तो ऐसे में वर्कमान में जारखन का जो राज है अभी एट परजेंट भारत में 28 अस्टेट है 28 राज है उस 28 में भारत में 28 अस्टेट में जारखन का अस्थान 79 714 के अनुसार हमारा छेतरफल में संख्या है नम्बरिंग में 15 फिप्टींथ मतलब प्रसंगरी आजाए कि वर्कमान में जारखन का छेतरफल में कैमा स्थान है तो उसका उत्तर होगा पंदरावा तो छात्रकन आपने ये देखा कि जारखन का भागौलिक परीचे कितना इंपॉर्टेंस स्टेटर है और इस भागौलिक परीचे से 50 से उपर प्रश्मों का हम हल कर सकते हैं और जारखन का भुगोल पढ़ना है तो सबसे पहले जारखन का भागौलिक परीचे आपको जानना था मैंने प्रयास कि चात्रों कि अच्छी तरह बताने का कि जारखन का भागौलिक परीचे कैसे दिया जा सकता है ओके चात्रकन मैं समझता हूँ आप अच्छी तरह से जार्खन का भगौलिक परीचे जोगरिफिकल इंड्रोडक्शन और जार्खन समझ गये होंगे थाइंक यू